हाँ दोस्त, सीएमए फाइनल का रिजल्ट आ गया है, इंटरमीडिएट का भी रिजल्ट आ गया है और आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये वीडियो थोड़ा सा इंफॉर्मेटिव है और ये वीडियो मैं स्पेसिफिकली अभी ऑन डिमांड बना रहा हूँ क्योंकि कुछ बच्चों को थोड़ी सी समझने में कठिनाई होती है। इसके ऊपर और भी जो फैक्टर्स हैं उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना के आपको बताऊंगा। हो सकता है कोई लाइव सेशन भी कंडक्ट कराऊं, लेकिन अभी जो इमीडिएट जो डिमांड है और वो उसके शॉर्ट वीडियोज मैं एक बना रहा हूँ। रिजल्ट के बारे में ज़्यादा मैं डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ। हंड्रेड परसेंट में से thirteen point two seven percent लोग पास हुए एवरेज। इसमें मैंने कैसे काउंटिंग की है बता देता हूँ। जिन्होंने बोथ ग्रुप की, जिन्होंने कोई भी ग्रुप किया सिंगल, मतलब जो पास हुए हैं, चाहे एक ग्रुप हुए हो बोथ ग्रुप हुए हो, उनका टोटल और प्लस नंबर ऑफ जो स्टूडेंट अपीयर हुए हैं उनके डिवाइडिंग फैक्टर से, यानी 86.73% ऐसे लोग हैं जो फाइनल एग्जाम में कोई भी ग्रुप या बोथ ग्रुप क्लियर नहीं कर पाए हैं। हो सकता है उनके कुछ के Exemption हो। अब यहाँ पे सवाल दो उठ रहे हैं कि जिन बच्चों का नहीं हुआ, जिनको जुलाई में अपीयर होना है, उनको Syllabus 2022 में जाना है या Syllabus 2016 में आना है। इसमें मैं थोड़ी सी क्लियरिटी आपको बढ़ा रहा हूं, मेरी बात को ध्यान से समझिए। अगर आपका बोथ ग्रुप है, मतलब आप बोथ ग्रुप एग्जाम आपने दिया था, आपका बोथ ग्रुप नहीं हुआ और अब आप चाहते कि बोथ ग्रुप मुझे जुलाई में जाना है, तो आपके पास फिर कन्वर्जन टू Syllabus 2022 का ऑप्शन नहीं है, क्योंकि Syllabus 2022 में आप इतने दिन में बोथ ग्रुप नहीं दे सकते जुलाई में। फिर आप अगर अभी से प्रिपरेशन करें, रैंक की तैयारी करें तो दिसंबर जाएं। वैसे अगर मैं होता आपकी जगह तो यही करता, Syllabus 22 में कन्वर्ट करता, रुकता और दिसंबर में जाता, क्योंकि कम प्रिपरेशन के साथ एग्जाम में जाके बैठ के और फिर वापस हो जाने का कोई एडवांटेज नहीं होता, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन फिलहाल ये आपका डिसीजन है कि अगर आपका बोथ ग्रुप नहीं निकला, आप जुलाई में बोथ ग्रुप देना चाहते हैं, तो आप Syllabus 2022 से दूर रहिए, आप 16 Syllabus में ही चलिए। दूसरा आता है कि नहीं मुझे एक ही ग्रुप देना है। अगर आपको एक ग्रुप देना है तो आपके लिए बेस्ट ये है कि आप Syllabus 2022 में जाइए, Syllabus 2016 से कन्वर्जन ले लीजिए। लेकिन Syllabus 2022 और 16 में क्या-क्या एडवांटेज है, क्यों मैं कह रहा हूं Syllabus 22 में जाने के लिए। नंबर वन, Syllabus 22 में अभी पासिंग परसेंटेज ज्यादा रहने के चांस हैं। नंबर दो, इसमें क्वेश्चन भी थोड़ा आसान आएगा क्योंकि इनिशियल अटेम्प्ट है। नंबर तीन, इंडस्ट्री में इनको ज्यादा प्रेफरेंस मिलेगी क्योंकि अगले बार दोनों कोर्स के बच्चे पास होंगे, ये अभी इंडस्ट्री से ज्यादा नजदीक है, इसका फायदा होगा। नंबर चार, इसका Syllabus डिफाइंड है। स्पेसिफिकली मैं CFR की बात करूं तो यहाँ पे ए काउंटिंग स्टैंडर्ड है ही नहीं, बिल्कुल कोर्स में ही नहीं है, इसलिए लोचा ही नहीं है। इन डेज भी उन्होंने गिन के दिए हैं, कुछ उन्होंने इंटर में ट्रांसफर कर दिए। तो CFR स्पेसिफिकली, बाकी का तो Syllabus दोनों में डिफाइंड है, लेकिन CFR का Syllabus 2016 में डिफाइंड नहीं है, कुछ भी पूछ देते हैं।
Syllabus 22 में आकर के ये डिफाइंड है, ये तो एडवांटेज हो गया। इसमें हर्डल्स क्या है? हर्डल इतना है कि कई बच्चे सोच रहे होंगे Syllabus 16 तो मेरा पढ़ा हुआ है तो इसी में थोड़ा बहुत इधर उधर करके निकल जाएगा। वैसे ऐसा होता नहीं है, ऐसा हम सोचते हैं, हमारा मन ऐसा फील करता है, ऐसा होता कुछ नहीं है। पास फिर वही करेगा जिसका इस, इस बार नहीं हुआ, वही पास करेगा जो जीरो से तैयारी करेगा। क्योंकि आप एक एग्जाम्पल ले लो, आप लॉन्ग जंप लगा रहे थे और गिर गए, तो जहां गिरे फिर वहीं से आप जंप लगाओगे तो कभी सक्सेस नहीं होगे। आपने जो प्रिपरेशन की थी तीन महीने पहले, उसको आपने एग्जाम में लिखा, तीन महीने हो गए, अब आपके दिमाग से वो निकल चुका है। और वैसे भी अगर आप ये सोच रहे होंगे कि पुराने प्रिपरेशन पे तीस आ गए तो थोड़ा और कर लेंगे तो पचास हो जाएगा, ऐसा एक्चुअल में नहीं होता, तो जीरो से ही करना पड़ता है, लेकिन मन में ऐसा आता है। Syllabus 22 में जाएंगे तो आपको सब कुछ दोबारा पढ़ना पड़ेगा। दूसरी बात आती है कुछ कॉस्ट की। कॉस्ट में यह है कि अगर आप कन्वर्जन कराएंगे तो कुछ 5800 इंस्टीट्यूट वाले चार्ज कर रहे हैं, तो वो आपकी एक्स्ट्रा कॉस्ट जा रही है। और फिर आपको क्लासेज भी लेनी पड़ेंगी। कई बच्चों ने मुझे ऐसे भी कहा, सर सेम ही तो Syllabus है, अगर सेम ही Syllabus होता तो Syllabus बदलता क्यों? अगर ऐसा कोई भी आपको कह रहा है तो आपको खुद सोचना है। चैप्टर के नाम देख लेने से सेम नहीं होता, कंटेंट में अंदर बहुत चेंज है, बहुत चेंजेज हैं। मैंने अभी क्लास पढ़ाए हैं, रिकॉर्ड किए हैं, तो मुझे पता है। तो ये थोड़ी सी यहाँ पे है जो आपको खुद डिसाइड करना है कि आप कैसे कर सकते हैं, क्योंकि कॉस्ट तो जो है वो है। अब कई बार बच्चे मुझे कहते हैं कि सर हमारा इसमें आ जाते हैं तो आप कुछ मदद करो। मैं तो सबका मदद करने के लिए तैयार हूं। अगर कोई Syllabus 2022 में कन्वर्जन कराता है, जिन्होंने पहले क्लासेज ली हैं वो ऑलरेडी अपीयर हो चुके हैं एग्जाम में, उनको दोबारा इन्वेस्टमेंट करना है, तो मैंने सबके लिए फ्लैट 20% डिस्काउंट कर दिया है। ये वेबसाइट पे डिस्काउंट नहीं होता क्योंकि लिमिटेड पीरियड के लिए है, तो आप इस दोनों नंबर में से कहीं भी फ़ोन करके डायरेक्ट पेमेंट करके ले सकते हैं। और ये दोनों नंबर हमारे खुद के हैं, इसलिए इन नंबर पे अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन दी जाती है तो आप ये मानेंगे जेन्युइन है, क्योंकि कई बार लोगों को लगता है फ्रॉड वॉड की भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये दोनों नंबर हमारे डिफाइंड है। दो नंबर वैसे और भी हैं, लेकिन इन दो नंबर से आपको कोई भी आप अगर करते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आपका बिल्कुल वैलिड है। तो ये 20% डिस्काउंट मैं अपनी ओर से दे रहा हूं उन सारे बच्चों के लिए जिनको कन्वर्जन कराना पड़ रहा है। अब आता है कंटिन्यूएशन विद Syllabus 2016। मैंने एक बोला कि अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हैं तो आप नए में मत कन्वर्ट होइए, क्योंकि अगर आप कन्वर्ट होना चाहते हैं तो फिर आपको जुलाई ड्रॉप करना पड़ेगा। या जो बच्चे कहते हैं कि नहीं मैं तो थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है उसी में काम चलाऊंगा, मैं थोड़ा पैसे भी कम इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं, मैं इतना पैसा भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहता हूं, तो Syllabus 2022 में जिन बच्चों ने मुझसे क्लास लिया है, SPM BB और कॉस्ट ऑडिट में कोई चेंजेस नहीं है।
पहले बता दूं, SPM BV में और कॉस्ट ऑडिट में कोई चेंजेस नहीं है, वही चलता रहेगा। CFR का Syllabus हमने पूरा रिवाइज कर दिया है। आप बोलेंगे क्यों रिवाइज किया? दो वजह हैं। जितने भी Syllabus CFR के 2016 में हैं वो सारे चैप्टर ऑलमोस्ट 2022 में, जैसे बिजनेस कॉम्बिनेशन है, कंसोलिडेशन है, शेयर बेस्ड पेमेंट है, वैल्यूएशन है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, ये पांच मेजर टॉपिक 16 में भी है और 22 में भी है और इंडेस में है। लेकिन 16 के स्टडी मटेरियल में एक तो क्वेश्चन बहुत कम है और दूसरा जो है उसमें गलती भी बहुत है। वही क्वेश्चन जो 16 Syllabus में गलत सॉल्व किया है उसी का सॉल्यूशन 22 Syllabus में सही किया है और क्वेश्चन भी बढ़ाए। एक ये ऑब्जर्वेशन हो सकती है कि पिछले तीन चार अटेम्प्ट में जो उल्टे पुल्टे क्वेश्चन आते रहे उसका एक वजह हो सकता है कि इंस्टीट्यूट के पास अपने क्वेश्चंस थे नहीं, तो वो पुराने क्वेश्चंस उठा उठा करके एस वाले डाल दिए। अब की बार उन्होंने उन क्वेश्चन को रिफाइन कर दिया है 2022 के स्टडी मटेरियल में, तो हो सकता है कि वो वहां से क्वेश्चन कुछ पूछ डालें। इस बेसिस को ध्यान में रखते हुए मैंने CFR को रिवाइज कर दिया है। तो CFR तो आपको रिवाइज करना पड़ेगा, जिन्होंने मुझसे क्लासेज ली हैं उनको भी रिवाइज करना पड़ेगा, लेकिन उनको हमने और डिस्काउंट दे दिया है। और जो बच्चे अदरवाइज मुझसे क्लास नहीं ले चुके हैं उनको भी मैं बिल्कुल कम से कम कॉस्ट जितनी हो सकती है उसमें क्लास ऑफर कर रहा हूं, ताकि कैसे भी उनका एग्जाम जुलाई में निकल जाए, क्योंकि दिसंबर 16 Syllabus का आखिरी अटेम्प्ट होगा और आखिरी अटेम्प्ट होगा तो वहां पे और भी ज़्यादा रिजल्ट कम होने के चांसेज हो सकते हैं। इसलिए इस बार आपको पूरी ताकत लगानी है और पूरी ताकत लगा करके जुलाई का एग्जाम क्लियर कर लेना है। और याद रखिए, डेप्थ स्टडी से ही क्लियर होगा, शॉर्टकट वीडियोस देख लेने से बहुत एडवांटेज नहीं होता। मैं अभी इस वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता, इसलिए मैं रिजल्ट की चर्चा नहीं कर रहा हूं, नहीं तो आप मेरा Telegram Channel देख सकते हैं, उस पर हमने कितने रिजल्ट शेयर किए। 1100 के अप्रोक्सीमेट बच्चे फोर्थ ग्रुप टोटल क्लियर किए। आप देखेंगे मेरे टेलीग्राम पे कितने रिजल्ट हैं और सारे मार्कशीट शेयर किए, सब हुआ भी नहीं है, कुछ बच्चों का दूसरे मोबाइल पे भी आए तो वो भी बाकी है शेयर करना, भी कुछ आ भी रहे हैं। तो आपको डेप्थ में स्टडी करनी है। और CFR जो Syllabus हमने रिवाइज किया है, तो बच्चों का ये भी था कि सर आपका Syllabus बहुत लंबा हो जाता है, तो वो भी कम हो गया है, 225 घंटे मैंने कर दिए हैं उसको सबको ठीक करके। तो अगर आप Syllabus 16 में ही कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप इस क्लास से भी कंटिन्यू कर सकते हैं। जिन बच्चों ने पहले SPM BV cost audit की क्लासेज नहीं ली हैं वो भी लेके कर लो, क्योंकि इन्वेस्टमेंट बहुत कम नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम ही चार्ज कर रहा हूँ। मतलब मेरा ऑब्जेक्टिव है कैसे भी करके आपका एग्जाम क्लियर हो जाए। मेरा ऑब्जेक्टिव कोई 2016 Syllabus में कमाने वाने का नहीं है कि चलो फीस ले ले करके जेब भरने वाली बात नहीं है। वैसे मैंने 22 Syllabus में भी जो मेरी फीस होती है उसमें से आधा मैंने छोड़ ही दिया है, कम ही कर दिया है और इसमें भी मैंने आपको फीस कम कर दी है। तो आप मेरे हिसाब से क्लियर होंगे। कोई और भी अगर आपको पूछना होगा तो मुझे इस नंबर पे फ़ोन करके, ये वाला मेरा खुद का ही नंबर है, फ़ोन व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। लेकिन आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए, अभी कर लेंगे तो आपके पास टाइम रहेगा। जुलाई के फर्स्ट वीक से पेपर है, अभी से अगर आप प्रिपरेशन करते तो आपके पास तीन महीने से प्लस हैं, जो मोर देन एक ग्रुप के लिए तो मोर देन वो सफिशियंट है, राइट। बाकी मैं रिजल्ट के एनालिसिस के लिए अलग वीडियो बनाऊंगा, प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी के लिए अलग वीडियो बनाऊंगा। अभी इस वीडियो की ज़्यादा डिमांड थी इसलिए बना दिया। बहुत बहुत धन्यवाद।